हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आरजे के kitchen में। आज हम बनाएँगे बिहार का प्रसिद्ध साग, जो कि मिक्स होगा। इसके लिए हमने साग लिया है, जो कि हमने अच्छी तरह से धो लिया है। ये बथुआ है, ये खेसारी है, जिसको लतरी भी बोलते हैं, और ये सरसों है। ये तीनों साग हम करीब ढाई ढाई सौ ग्राम लिए हैं, करीब तीन पाव हो गया तीनों मिला के। अब हम इसको काटते हैं। ये पासिल या हंसिया से बढ़िया से कटता है तो इस तरह से हम लेके साग को अच्छे से काटेंगे। देखिए, ऐसे काटने पे बिल्कुल बारीक बारीक कटता है और एक बार में हम ज़्यादा साग भी काट लेते हैं। देखिए, चाकू से हम इतने क्वांटिटी में नहीं काट पाएँगे। इसी तरीके से हम सारे साग को काट लेंगे। देखिए कितना बारीक बारीक काट, कटा हुआ है साग। हमने सारा साग काट लिया है। दोस्तों, ये साग स्वास्थ्य के लिए बहुत ही लाभदायक होता है। हरी हरी साग बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। सर्दियों में साग बहुत ज़रूर खाना चाहिए क्योंकि इस, इस समय कई वैरायटी में मिलते हैं साग। बथुआ तो बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। चलिए अब हम इसको शुरू करते हैं बनाना। इसके लिए हम कुकर लेंगे और कुकर में सारा साग को हम डाल देंगे। ऐसे हम सारे साग को डाल देंगे। अब उसके बाद हम एक स्वादानुसार नमक डालेंगे, करीब तीन हरी मिर्च काट के डाल देंगे और ये चार लहसुन डालेंगे और करीब हम एक गिलास पानी डाल देंगे और इसको हम गैस पे चढ़ा देंगे। अभी हम ऐसे ही ऊपर से ढक्कन लगा के रखेंगे। थोड़ी देर के बाद ये कुछ गलेगा, उसके बाद हम इसको मिक्स कर लेंगे। ये देखिए अच्छे से हम इसको मिक्स कर लेंगे, जिससे कि नमक सब तरफ़ मिल जाए तो बहुत जल्दी साग जो है वो घुल जाएगा। अब हम इसका प्रेशर लगा देंगे और करीब 20 मिनट, सॉरी 45 मिनट तक हम इसको मीडियम आंच पे बनाएँगे।
अब मेरा साग बन चुका है। देखिए, इसका ढक्कन खोलते हैं। ये देखिए, अच्छे से बन गया है। अब इसको हम कलछी के मदद से अच्छे से प्रेस करके हम इसको ऐसे मसल देंगे। देखिए, मसलने पे पानी भी छूट रहा है। देखिए, कितना अच्छा से मिल गया है, सब मिक्स हो गया है। पानी जो है उसको थोड़ा सा हम जला लेंगे। अब हम एक कढ़ाई चढ़ाएँगे गैस पे और इसमें हम दो चम्मच के करीब तेल डालेंगे, सरसों का तेल। और जब तेल गर्म हो जाए तो आधा चम्मच हम उसमें जीरा ऐड करेंगे और तो लहसुन कटा हुआ और उसके बाद आधा चम्मच हींग हम डालेंगे। अब इसमें हम साग को पलट देंगे। ये देखिए इस तरह से। ये साग बहुत ही टेस्टी होता है दोस्तों। मेरा साग, ये साग आप ज़रूर बनाइए, बिहार में बहुत ही खाया जाता है। या आप इसको बनाएँगे इस तरह से तो बहुत अच्छा लगेगा। और दूसरा तरीका भी है जो हम आपको बता रहे हैं, थोड़ा सा साग अलग लेके इसको हम एक कटोरी में लेके कलछी की मदद से अच्छे से मसल रहे हैं। ये साग खाना में तो बहुत ही मज़ा आता है। बिहार में लगभग घर घर में इस तरह से साग बना के खाया जाता है। हमने मसल लिया है। अब हम लेंगे हरा मिर्चा और लहसुन, उसको काट इसमें हम ऐड कर लेंगे। थोड़ी धनिया पत्ती ऐड करेंगे और कुछ बूंदे सरसों तेल का, और उसको हम तेल ऐड कर लेंगे। उसके बाद हम अच्छे से इसको मैश करेंगे। ये साग जब हम खाते हैं ना भात के साथ, तो मिर्चा, हरा मिर्च दांत के नीचे आता है तो वाह, क्या मज़ा आ जाता है। दोस्तों, अगर मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो आप लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। प्लीज़ सब्सक्राइब करके आइकॉन बेल बटन पर दबा दीजिएगा। ये देखिए हमारा साग बिल्कुल रेडी है। तो चलिए, मेरा तो बहुत मन कर रहा है खाने का, तो हम भात के साथ ये साग खाना शुरू करते हैं। बिल्कुल रहा नहीं जा रहा है। बिहार के घर घर में ये साग खाया जाता है, लोग बहुत पसंद करते हैं। अगर इस तरीके से आप साग एक बार बना के खाएंगे तो बार बार ये खा खाते रहेंगे। चलिए अब हम खाते हैं। इतना ध्यान से मेरा वीडियो देने देखने के लिए दोस्तों आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।